हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Teach Coders चैनल पे। यह हमारा जावास्क्रिप्ट का 62 वीडियो है। इसमें हम एरे के साथ ऑब्जेक्ट को बनाना सीखेंगे। मतलब कि एक एरे होगा, उसके अंदर हम कुछ ऑब्जेक्ट को बनाएँगे। जैसे कि यहाँ पे देखिए इनम करके एक एरे है और उसके अंदर कुछ ऑब्जेक्ट को क्रिएट किया गया है। तो चलिए इसका प्रैक्टिस करके देखते हैं। तो हमने अपना HTML document open कर रखा है और इसके अंदर स्क्रिप्ट टैग का यूज़ किया है। इसी स्क्रिप्ट टैग के अंदर हम सबसे पहले एक एरे बनाएँगे और उसके बाद एरे की वैल्यू में हम ऑब्जेक्ट को क्रिएट करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम एक एरे क्रिएट करते हैं। तो एरे का नाम होगा हमारा ए। तो ये देखिए हमारा एरे क्रिएट हो गया। अब इसके अंदर हम ऑब्जेक्ट को क्रिएट करेंगे। तो चलिए हम ऑब्जेक्ट को क्रिएट करते हैं। तो ऑब्जेक्ट के प्रॉपर पहला प्रॉपर्टी का नाम देते हैं नेम। नेम में डालते हैं रोहित, रोहित और उसके बाद इसका दूसरा प्रॉपर्टी होगा एज। एज में डालते हैं 18 और लास्ट प्रॉपर्टी इसका होगा ईमेल। ईमेल में डाल देते हैं हम Rohit at rate Gmail dot com. अब इसे प्रिंट करा करके देख लेते हैं। इसे प्रिंट कैसे कराएँगे? तो सबसे पहले एरे को हम जिस टाइप से प्रिंट कराते हैं पहले उस टाइप से प्रिंट कराना पड़ेगा। तो डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट डॉट राइट। तो एरे को हम कैसे प्रिंट कराते हैं? तो सबसे पहले एरे का नाम डालते हैं। तो एरे का नाम ए, उसके बाद इसको इंडेक्सिंग के थ्रू प्रिंट कराया जाता है। तो इसके इंडेक्सिंग क्या है? जीरो है। तो जीरो टाइप कर दिया। देखिए क्या प्रिंट कर दिया, हमें ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट प्रिंट करा दिया। क्यों? क्योंकि ये इसके एरे की वैल्यू में ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट असाइन है, ऑब्जेक्ट टाइप का ये वैल्यू है। तो ऑब्जेक्ट को अब प्रिंट कराना है, मतलब कि अभी हमने क्या करा है, एरे को प्रिंट कराया है। अब एरे के साथ को साथ ऑब्जेक्ट को भी प्रिंट कराना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, जीरो डॉट ऑब्जेक्ट को कैसे प्रिंट कराया जाता है, सबसे पहले ऑब्जेक्ट का नाम, उसके बाद प्रॉपर्टी का नाम। तो इसका ऑब्जेक्ट क्या हो गया, ये ए हो गया, मतलब यहाँ तक के इसका ऑब्जेक्ट हो गया। उसके बाद इस अगर नेम को प्रिंट कराना है तो नेम टाइप कर देंगे। तो देखिए हमें रोहित प्रिंट करके दे दिया। अब मान लीजिए कि हमें एज को प्रिंट कराना है तो क्या करेंगे, तो यहाँ पे बीच में स्पेसिंग भी देना है। तो क्या करेंगे, यहाँ पे बीच में स्पेसिंग दे दिए स्ट्रिंग टाइप से, और इससे पहले कंकेनेटिक ऑपरेटर का यूज कर दिए, यहाँ पे भी कंकेनेटिक ऑपरेटर का यूज कर लेंगे, इसको पेस्ट कर दिए। और इसमें हमें क्या करना है, एज, एज की वैल्यू को प्रिंट कराना है, तो यहाँ पे हम डाल देंगे एज, ठीक है। अब देखिए हमें 18 प्रिंट करके दे दिया, ये भी दे दिया। अब इसे भी प्रिंट करानी है तो यहाँ भी हम सेम करेंगे, उसी टाइप से करेंगे, प्लस स्पेसिंग ए, और ए की इंडेक्सिंग कितना होगा, जीरो जीरो, उसके बाद डॉट ईमेल, ओके। अब देखिए यहाँ पे हमने गलत क्या करा, यहाँ पे कंकेनेटिक ऑपरेटर का यूज नहीं किया। देखिए अब हमें ईमेल भी प्रिंट करके दे दिया। तो इसी टाइप से हमें अगर मान लीजिए कि हमें कुछ चार पांच वैल्यू रहता तो हम किस तरह प्रिंट करेंगे, बार बार इतना टाइप करेंगे तो इस तो हम इसका फॉर लूप भी पढ़े थे, फॉर लूप के बारे में पढ़े थे, तो इसका, इसका यूज हम फॉर लूप में का कर लेंगे, मतलब यहीं पे हम फॉर लूप का यूज कर लेंगे। तो चलिए इस, इसके वैल्यू में हम चेंज कर लेते हैं, पहले मोहित, यहाँ पे सुरेश कर देते हैं, सुरेश, रमेश, और इसमें भी रमेश, रमेश, और इसको सुरेश, और इसको मोहित कर देते हैं, मतलब कि इसके नेम चेंज कर दिए, ईमेल चेंज कर दिए। अब हम एज को चेंज कर लेते हैं, तो ट्वेंटी फाइव, थर्टी और थर्टी फाइव, ओके। अब इसे बारहवीं बारी से हमें सारे वैल्यू को प्रिंट कराना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे फॉर लूप का यूज करेंगे। तो चलिए हम फॉर लूप का यूज कर लेते हैं, for var b equal to zero, उसके बाद क्या करेंगे, b less than equal to, कितना इसका हो जाएगा, जीरो वन टू थ्री, इसको थ्री कर, थ्री कर देंगे, नहीं इसको फोर कर देते हैं। उसके बाद बी प्लस प्लस, उसके बाद देखिए इसको यहाँ ये कर दिए और इसको उठा करके कट कर लिया यहाँ पे, और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो देखिए हमें सारे प्रिंट करके दे दिया। और एक काम कर लेते हैं, यहाँ पे हम ब्रेक भी करवा लेते हैं ताकि हमें समझ में आ जाए कि अलग-अलग रो में प्रिंट हो रहा है, ओके। तो ये देखिए ये अलग-अलग रो में प्रिंट हो गया। अब इसी को अगर हम आ, टेबल फॉर्मेट में प्रिंट कराना चाहेंगे तो क्या करेंगे, तो इससे पहले एक टेबल को, टेबल को प्रिंट करा लेंगे। तो चलिए यहाँ पे टेबल को प्रिंट करा लेते हैं हम। यहाँ पे हम क्या कर लेंगे, टेबल को प्रिंट करा लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट डॉट राइट लिख दिए, उसके अंदर हम टेबल, टेबल को टाइप कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए टेबल, टेबल, ओके, और लास्ट में हम टेबल को क्लोज कर देंगे। तो यहाँ पे टेबल को क्लोज कर लिए और उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे? टी टी आर को पहले प्रिंट कराएँगे। इसी चलिए इसी को कॉपी कर लेते हैं। और यहाँ पे टी आर को प्रिंट कराना हमें तो टी आर को प्रिंट करा दिए, उसके बाद यहाँ पे टी आर को क्लोज भी कराने हैं। यहाँ पे हम टी आर को क्लोज करा देंगे। उसके बाद अब इसको टेबल में, टेबल के फॉर्मेट में प्रिंट कराना है। तो क्या करेंगे, फिर यहाँ पे टी डी यूज़ कर लेंगे। टी यूज़ कर लिए और यहाँ पे कंकेटिनेटिंग ऑपरेटर का यूज़ कर लेंगे और ठीक यहाँ पे हम टी डी को क्लोज कर देंगे। टी डी को क्लोज कर दिए। उसके बाद एक काम कर लेते हैं, इसको थोड़ा सा फॉर्मेटिंग बेस्ट करने के लिए इसको नीचे ब्रेक कर देते हैं और तब जाके ज़्यादा क्लियर होगा सही। उसके बाद फिर इसको भी स्ट्रिंग बना दिए। बाद यहाँ पे टी डी का यूज़ कर लेंगे हम, ओके। यहाँ पे टी डी का यूज़ कर लिए और यहाँ पे टी डी को क्लोज कर देंगे। टी डी को क्लोज कर दिए, ठीक है। नेम, उसके बाद फिर से इसको और इसी को कॉपी कर लेते हैं यहाँ पे पेस्ट, और यहाँ को, यहाँ पे टी डी को क्लोज कर देते हैं। टी डी को क्लोज कर दिए। उसके बाद देखते हैं क्या कर सकते हैं। टी आर क्लोज हो गया, T D close, T D close, ये भी हो गया। सेव क्या हो गया, एक कंसोल एरर देख लेते हैं, कंसोल एरर क्या है। लाइन नंबर सिक्सटीन में कुछ प्रॉब्लम है, ए डॉट एच, ये देखिए कंकेटिनेटिंग ऑपरेटर का यूज नहीं किया यहाँ पे, कंकेटिनेटिंग ऑपरेटर का यूज करना है यहाँ पे। अब देखिए सारे में प्रिंट करके दे दिया। और टी डी एटीन ये मिस क्लोजिंग क्या इशू है, इसको भी देख लेता हूँ। तो एज यहाँ पे देखिए मिस्टेक है और यहाँ पे ये मिस्टेक है। अब ये देखिए ये सारे आ गया। अब हम यहाँ पे टेबल के टेबल में बॉर्डर डाल देते हैं, B O R D R border is equal to one, okay. अब देखिए टेबल फॉर्मेट में हमें प्रिंट करके दे दिया। अब इसे हम cell cell padding is equal to ten save कर दिए और cell spacing is equal to zero, cell S P A C I N G spacing is equal to zero. अब ये देखिए प्रिंट हो गया। अब चाहते हैं कि ऊपर में हमें आ, नेम, एज और ईमेल लिखा हुआ आ जाए, तो क्या करेंगे, तो सिंपल यहाँ पे क्या करना है, डॉक्यूमेंट डॉट राइट को कॉपी कर लेते हैं और इससे पहले फॉर लूप चलने से पहले हम क्या करेंगे, इसको दोबारा फिर कॉपी कर लिया, इसको टी आर को क्लोज करा दिए। अब हम बीच में टी डी को यूज कर लेंगे। तो टी डी को यूज करने के लिए फिर से डॉक्यूमेंट डॉट राइट का यूज कर लेते हैं। डॉक्यूमेंट डॉट राइट, उसके बाद यहाँ पे हम टी डी का यूज कर रहे हैं और यहीं पे हम लिख देते हैं name, T D close, T D age, T D, उसके बाद इसको कॉपी कर लेते हैं फिर से, कॉपी और उसके बाद पेस्ट। उसके बाद इसमें क्या डाल देंगे, ईमेल, ईमेल। अगर
अगर टॉपिक से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट डालिएगा। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।